हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो हम लोग आज बात करेंगे आपके <clears throat> PSYCHOLOGY के ऊपर बात होगी और आज की जो बात है वह इस पॉइंट पे होगा कि आप जैसे शेयर मार्केट को समझने के लिए share S H A R E एक मिनट, तो यहाँ पे बात होगी कि शेयर मार्केट को समझने के लिए आपको क्या करना चाहिए और शेयर मार्केट क्या है और PSYCHOLOGY इसमें कैसे काम करती है, तो इन सारे पॉइंट पे हम लोग बात करेंगे। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। तो देखो, शेयर मार्केट को जो अंडरस्टैंड करना है तो आपके पास में जो मान लो कि आप शेयर मार्केट में आए हो तो सबसे पहले शेयर मार्केट में आने से पहले आप अपने नेचर को जज करो। कोई नया आदमी शेयर मार्केट में आ रहा है या शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा है या ट्रेडिंग सीखना चाहता है तो पहले वो खुद को जज करे कि वो क्या करना चाहता है या उसका नेचर कैसा है, क्योंकि ये सब का सब जो है सो नेचर का गेम है या आपके PSYCHOLOGY पे डिपेंड करती है। और यहाँ पे जो बड़ा प्लेयर है PSYCHOLOGY से ही खेलता है और कुछ नहीं, बस आपके PSYCHOLOGY से खेल रहा हो, आपके पैसे से नहीं खेल रहा। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें हैं, एक तो है आपके पास में टाइम, कि आप जो है सो इसको सीखने के लिए आप टाइम दे रहे हो या आप सीखने के लिए यहाँ पे कैपिटल लगा रहे हो। तो समझदारी क्या होगी, अगर हम लोग बात करते हैं कि इसमें समझदार व्यक्ति क्या करेगा और आपका नेचर कैसा होना चाहिए शेयर मार्केट को सीखने के लिए। तो जनरली देखो, एक मान लो कि कोई ह्यूमन है, कोई आदमी है, मान लो कि ये आपका सपोज that ये कोई आदमी है, ओके। तो अब यहाँ पे जैसे मान लो कि शेयर मार्केट में आपको आना है या सीखना है, तो यहाँ पे सबसे जरूरी बात ये सीखना पड़ेगा कि ये चलता कैसे है, ये काम कैसे करता है। तो सीखने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। लेकिन जब आप टाइम देना शुरू करोगे तो आपको कुछ समय बाद में, चूंकि आप तुरंत आए हो और आपको दिख रहा है कि अच्छा यहाँ से यहाँ चला गया, इसमें क्या है, पट से पैसा लगा देते हैं, तो फिर आपका क्या होता है, कुछ समय के बाद में आपके सीखना बंद हो जाता है और पैसे का उपयोग शुरू हो जाता है। और जैसे ही आपका पैसा लगना शुरू होगा वहां पे जो PSYCHOLOGY है वो एक्टिव हो जाएगी। तो इस व्यक्ति की चूंकि पैसा लगना शुरू हो गया है तो अब इस व्यक्ति की PSYCHOLOGY एक्टिव हो गई है। ध्यान रखना, थोड़ा सा बहुत ही डीप बात बता रहा हूँ, बहुत काम की बात बता रहा हूँ। तो इस व्यक्ति की क्या होगा, PSYCHOLOGY एक्टिव हो गई। और मान लो कि शुरू में तुम्हें कुछ आता नहीं था तो तुमने काम किया, बहुत बढ़िया काम किया, तुम्हें दस रुपया मिलेगा भी, क्योंकि तुमने तुम्हें शुरू में तो कुछ आता नहीं था, तो तुमने मार्केट को देखा और पैसा लगा दिया। और पैसा लगाते ही तुम्हें जो है सो कुछ पैसा उधर से आने भी लगा। और जब पैसा आने लगा तो क्या होगा, जब पैसा आएगा तो तुम्हें और पैसा बनाने की लत चढ़ेगी, और जब तुम्हें और पैसे की लत चढ़ेगी तो तुम और बड़ा पैसा लगाओगे, और जैसे ही तुम बड़ा पैसा लगाओगे एक बड़े नुकसान में चले जाओगे। तो अब मान लो कि उसके बाद में क्या होगा, एक बड़े नुकसान में चले गए, बड़े नुकसान में जाने के बाद में आप डरोगे मार्केट से, और डरने के बाद में आपका जो सीखने का जो आपका एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पे हम शेयर मार्केट में हम यहाँ पे एक वर्ड डाल देते हैं लर्निंग। आज बहुत ही मतलब डीप बातें होगी PSYCHOLOGY से रिलेटेड, और मैंने इस पे एक सेटअप भी बनाया है जो मेरा आप जाके देखिएगा, जो काम क्रोध मतलब ईर्ष्या और डर को लेकर के और साथ में इलियट वेव थ्योरी को कैसे कनेक्ट किया है, नेचर रूल को कैसे कनेक्ट किए हैं, वो आप वीडियो देखिएगा ना तो आपका दिमाग खुल जाएगा। क्योंकि इस टाइप की वीडियो लोग कम बनाते हैं। हमेशा जो है सो आपको लालच दिखाया जाता है, आपको सपना बेचा जाता है, लेकिन उस सपने की हकीकत क्या है ये भी तो जानना जरूरी है, तभी तो उस सपना में आप जी पाओगे। तो अभी हम बात करेंगे, बहुत सारी बातें होगी आज। आज थोड़ा सा फ्री टाइम है तो आज आराम से बातें करेंगे, थोड़ा लंबा वीडियो हो सकता है, ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, थोड़ा ही लंबा रहेगा। तो शेयर मार्केट में आप लर्निंग के लिए आए हो, लर्निंग के लिए कुछ दिन काम किए, जब आप कुछ दिन काम करोगे तो क्या समझ में आएगा कि यहाँ तो आसानी से पैसा बन सकता है। आसानी से जो पैसा दिमाग में आया तो आप क्या करोगे, अकाउंट खोलोगे और पैसे डाल दोगे। और जब अकाउंट खोल के जब पैसे आप डालोगे उसके बाद खेल शुरू हो जाएगा। एक सेकेंड रुक जाओ। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और होता है कि आप शेयर मार्केट में मान लो कि शेयर मार्केट में लर्निंग के लिए दो चीज़ें हैं। एक तो है यहाँ पे कि आप यहाँ पे इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हो, ठीक है, यहाँ पे आप जो है सो इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हो, या फिर एक दूसरी पॉइंट यहाँ पे आती है कि आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हो। तो लोग क्या, लोगों को जल्दी पैसा चाहिए रहता है, तो जिसको जल्दी पैसा चाहिए रहता है वो इन्वेस्टिंग छोड़ देता है, वो ट्रेडिंग में आ जाता है। और जो ट्रेडिंग है वो जो है so more dangerous as as comparison to the investing है। इन्वेस्टिंग में आपका पैसा फिर भी सेफ है, ट्रेडिंग में तो मतलब आज के आज ही गोल हो जाएगा पैसा। तो अब शेयर मार्केट लर्निंग के लिए आप इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हो और ट्रेडिंग सीखना चाहते हो, तो लोगों को क्या क्या है कि जल्दी पैसा कमाना है, मुझे जल्दी अमीर बन जाना है। लेकिन जो जल्दी का काम होता है वो शैतान का होता है, वो भूल जाते हैं। उनके दिमाग में बस कैलकुलेशन चलना शुरू हो जाता है, अच्छा दस का बीस बना है, बीस का पचास कर देंगे, पचास का सौ, और फिर हम अरबपति बन जाएंगे। अगर ऐसा होता तो अनिल अंबानी हो गया, मुकेश अंबानी हो गया, और बाकी सारे लोग भी यही काम करने लगते, सारा काम छोड़ देते। ऐसा नहीं होता है। लॉजिकल चलो, रीजनेबल लाइफ जियोगे तो अच्छा रहेगा, इलॉजिकल चलोगे प्रॉब्लम होगा। और जितने मिडिल क्लास के लोग हैं या लोअर क्लास के लोग हैं, उनको ये लगता है कि हमें तो आज मतलब कि कुबेर का खजाना ही हाथ लग गया, चलो सीखते हैं, चलो लगाते हैं पैसा और करोड़पति बन जाते हैं। उसके चक्कर में वो आ जाते हैं रोड पे।
तो हम लोग बात कर रहे थे कि शेयर मार्केट में आपको लर्निंग जो है सो इन्वेस्टिंग या ट्रेडिंग हो गया, और उसमें क्या है कि जो ट्रेडिंग है वो जल्दी माला माल बनाता है लेकिन जल्दी कंगाल बनाता है। इन्वेस्टिंग जो है सो लॉन्ग टर्म में एक बड़ा पैसा बना के देता है। मतलब जैसे वॉरेन बफेट हो गया या झुनझुनवाला जी हो गए या बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने शेयर मार्केट में करोड़ रुपया बनाया है। मैं जो I T stock का मेरे प्लेलिस्ट में जाके देखना, I T stock के शॉर्ट बनाया हूँ मैं, या फार्मा स्टॉक के शॉर्ट बनाया हूँ, वहाँ मैं बताया हूँ कि आठ साल में चार करोड़ रुपए कैसे बने हैं। वैसे बीस स्टॉक या पचास स्टॉक हैं जो कि आपको अपने कैपिटल का दस गुना, पंद्रह गुना, बीस गुना करके दिए हैं। या INDEX का हमने जो INDEX और स्टॉक का कंपैरिजन करके बताया है, वहाँ पे कोई भी ऐसा स्टॉक नहीं है, एक दो स्टॉक को छोड़ दे NIFTY फिफ्टी में, कि एक साइकिल में उसने कम से कम आपको चार गुना पांच गुना रिटर्न दिया है, कम से कम तीन गुना तो दिया ही है। मतलब तीन साल चार साल में आपके पैसे को तीन गुना चार गुना किया है। लेकिन उसके लिए क्या जरूरी है, आपकी PSYCHOLOGY क्या होनी चाहिए, उस पर अपन बात करेंगे आज। और उसके साथ में कैपिटल और टाइम और आपकी PSYCHOLOGY, आपके माइंडसेट क्या है, उस पर बात होगी। तो अब हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पे कि आप इन्वेस्टिंग पहले करोगे, आओगे तो चलो इन्वेस्टिंग कर देते हैं, फिर जब देखोगे कि अच्छा कुछ समझोगे, अच्छा ट्रेडिंग भी ऐसा होता है, अच्छा इसमें ऐसा होता है, इन्वेस्टिंग का पैसा निकाल कर ट्रेडिंग करने लगोगे और पहले बड़ा LOSS होगा, फिर एक छोटा LOSS होगा, क्योंकि आपने कैपिटल डर गए मार्केट से तो कैपिटल कम करके आप यूज करने लगोगे और धीरे धीरे वो LOSS बढ़ते जाएगा और आपकी PSYCHOLOGY खराब होते जाएगी और आपका कैपिटल वाइप आउट होते जाएगा। और एक समय आएगा जो आपका ये कैपिटल जो है ना वो जीरो हो गया है, ये कैपिटल जो है वो जीरो हो गया है। और जिस दिन आपका ये कैपिटल जीरो होगा या एकदम मिनिमम लेवल पे आ जाएगा, उस दिन आप यहाँ पे क्या करोगे कि सीखने की शुरुआत होगी आपकी। तो जिस दिन आपको ये चीजें लगेगी उस दिन आप क्या करोगे, यहाँ पे सीखना शुरू करोगे। मतलब कि जब कैपिटल आपका जीरो हो जाएगा तो आप सीखना शुरू करोगे। और यही PSYCHOLOGY है कि एक बार आपने LOSS किया तो सोचोगे एक हज़ार LOSS हुआ है, चलो इसको रिकवर कर लेते हैं, दो हज़ार होगा, तीन हज़ार होगा, चार हज़ार होगा, पाँच हज़ार। डेली ट्रेडिंग में जो इंटरडे करते हैं उनके साथ भी शुरू में एक LOSS हो गया, दूसरा स्टॉप LOSS, जब दो स्टॉप LOSS हो गया तो तीसरा स्टॉप LOSS लेने की जरूरत नहीं है, उस दिन ट्रेडिंग को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि आप PSYCHOLOGY आपकी मैच नहीं कर रही है। या तीन स्टॉप LOSS मैक्सिमम है, या आपके कैपिटल का मान लो एक परसेंट डेढ़ परसेंट हो गया है तो आप उस दिन बंद कर दो, क्योंकि मान लो कि आपने दो परसेंट LOSS कर दिया तो आपको चार परसेंट कमाना पड़ेगा, तब जाके आप दो परसेंट PROFIT में आओगे या दो परसेंट आपका LOSS कवर होगा। तो जितना बड़ा LOSS उससे उतना उसका डबल मेहनत करना पड़ेगा। मान लो कि आपने हंड्रेड परसेंट LOSS किया है तो आप हंड्रेड परसेंट मेहनत, दो सौ परसेंट मेहनत करना पड़ेगा, पहले जीरो से वहां आने में, माइनस से जीरो पे आने में, और जीरो से फिर ऊपर उठने में। तो आपको PSYCHOLOGY कैसे काम करता है कि आप जैसे ही एक हज़ार LOSS करोगे आप और कैपिटल डालोगे और LOSS होगा, और कैपिटल डालोगे और LOSS होगा, और ये ही आप ही अपने आप को मार डालोगे। मतलब मैंने खुद को मार दिया।
तो ये PSYCHOLOGY है, ये माइंडसेट है। क्योंकि देखो अब यहाँ पे क्या है कि आपका यहाँ पे दिमाग है, that is your mind, ठीक है, ये दिमाग है, ये कितना छोटा है आप सोचो, ये कितना छोटा है और ये बॉडी कितना बड़ा है, इसको ये कंट्रोल कर रहा है। और ये छोटी सी चीज इस बॉडी के साथ सिंक्रोनाइज नहीं होती है। आपका बॉडी मना भी करेगा कि तुम मत करो, फिर भी तुम नहीं मानो, क्योंकि ये यहाँ से हार्मोन रिलीज करता है। तो जनरली कहा जाता है कि बॉडी और माइंड का सिंक्रोनाइजेशन नहीं होता है, इसलिए आप अच्छे जीवन को नहीं जी सकते हो। तो आज आज हमने जो बातें करी करनी है कि इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग को सीखने के लिए हमें कैपिटल को वाइप आउट, एक ये माइंडसेट हो गया। अच्छा, ये माइंडसेट को आइडेंटिफाई कैसे करें? अभी मान लीजिए हमारे वीडियो कोई देख रहा है तो अपने आप को आइडेंटिफाई कैसे करेगा, उसका एक तरीका मैं बता रहा हूँ कि आपको क्या हर बात काम करने की जल्दीबाजी है क्या? कोई भी काम करते हो तुरंत करना शुरू कर देते हो। अच्छा, काम कर रहे हो तुम टाइम के साथ सिंक्रोनाइज नहीं हो। और एक चीज और है जो सबसे ज्यादा जरूरी है, आप रिबेलियस नेचर के हो क्या? आपको गुस्सा जल्दी आता है क्या? तो आपको ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए, इन्वेस्टिंग करना चाहिए, या पहले सीखना चाहिए ना, ट्रेडिंग करना चाहिए, इन्वेस्टिंग करना चाहिए, पहले सीखना चाहिए। जनरली आदमी का जो नेचर होता है, आप या हम हैं, आप देखिएगा जो बैक बेंचर है वो बाद में जाके बड़ा आदमी बन जाता है, और जो तेज आदमी है वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाता है। मोस्टली केस में आपने ये देखा होगा। इसका लॉजिक क्या है? इसका लॉजिक ये है, जो बैक बेंचर है ना, वो अपने आप को मानता है कि मैं एक एवरेज आदमी हूँ, लेकिन जो होशियार है वो अपने आप को कभी एवरेज आदमी मानता ही नहीं है। वो बोलता है कि मैं सबसे तेज हूँ। तो किसी जो जहां आपने देखो PSYCHOLOGY समझो, जहां आपने ये एक्सेप्ट किया कि मैं तेज हूं, जैसे ही आपने एक्सेप्ट करोगे ना कि मैं तेज हूं, आपकी लर्निंग की जो व्यवस्था है वो डिस्टर्ब हो गई है। आपको किसी की बात सुनने की जो व्यवस्था है वो डिस्टर्ब हो गई है। और आप जब किसी की बात नहीं सुनोगे तो किसी की बात नहीं सुन रहे हो, आप अपनी ही बात नहीं सुन रहे हो। मान लो कोई बोल रहा है, हमारे साइड कुछ संदेश आ रहा है, मान लो कोई मैसेज आ रहा है, हम उसको पढ़ेंगे ही नहीं, तो हमने नहीं पढ़ा ये नहीं है, आपका माइंड आपने ही अपने आप को रिजेक्ट कर दिया है। और जब खुद ही अपने आप को रिजेक्ट कर दिए हो तो फेलियर होना तो पहले ही आपने डिसाइड करके बैठ गया कि मैं तो फेल ही हो जाऊंगा। तो कॉन्फिडेंस होना और ओवर कॉन्फिडेंस होना, कॉन्फिडेंस का मतलब है कि हाँ ये बात सही है कि ऐसा होता है, ये एक्सेप्ट कर रहे हो ना। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, ऐसा ही होगा, that is over confidence. और जैसे ही ये बात आती है एक्सेप्टेंस खत्म हो जाएगी। और बैक बेंचर या मिडिल जो बीच में बैठने वाला है या मिडिल क्लास का जो व्यक्ति है वो एक्सेप्ट करता है कि नहीं ऐसा होता है। तो एक्सेप्टेंस में क्या है, सीखने का है, सीखता है आदमी, उसमें कैपिटल वाइप आउट नहीं होगा। लेकिन जैसे ही आप होशियार मान लोगे वैसे ही आपका कैपिटल वाइप आउट हो जाएगा, आप खत्म हो जाओगे।
तो सबसे बड़ी चीज ये है कि आप एक्सेप्ट करना है, हर बात को रिजेक्ट नहीं करना है। अगर मैं कुछ बोल रहा हूं तो उसको ध्यान से सुनो, रिजेक्ट मत करो। अगर आपको अच्छा लगे तो एक्सेप्ट करना, बुरा लगे छोड़ देना। लेकिन अगर मैं बोलता हूं कि आपको शेयर मार्केट में दो चीजें हैं लर्निंग के लिए, आप इन्वेस्टिंग करना चाहते हो या ट्रेडिंग करना चाहते हो, जिनका छोटा कैपिटल हो, चाहते हैं ट्रेड करके बाद में इन्वेस्ट करके बड़ा आदमी बन जाए। लेकिन अगर आप जोर जोर के भी इन्वेस्ट करोगे ना तो आप बड़ा आदमी बन जाओगे। मतलब बड़ा आदमी इन the sense पैसे से कोई बड़ा तो नहीं बनता है, लेकिन पैसा ही आदमी को एक बड़ा, मतलब तुम्हारा माइंड सेट है कि हमें पैसे से बड़ा बनना है, मतलब माइंड सेट से बड़ा नहीं है, बड़ा हर एक फील्ड में अपना अलग होता है, वो एक अलग विषय है, उस पर हम लोग अलग बात करेंगे। तो अब यहाँ पे बात कर ले PSYCHOLOGY कैसे एक्टिव होता है कि एक LOSS के बाद फिर दूसरा LOSS, तीसरा LOSS, चौथा LOSS, आपने सीखना बंद कर दिया है और बस पैसा लगाया जा रहा हो, LOSS बुक करते जा रहे हो, पैसा लगाए, पैसा वाइप आउट हो जाएगा, तो कैपिटल जीरो हो गया। दूसरा होता है कि टाइम देना। अब देखो, एक तो शेयर मार्केट में सीखने के लिए जब बहुत बार आपने बहुत कैपिटल को LOSS किया, मान लो पाँच पाँच सौ रुपये ही LOSS कर रहे हो, तो लगातार LOSS करोगे डेली पाँच सौ रुपये, तो महीने का पंद्रह हजार रुपया हो गया, तो दस हजार आठ हजार तो महीने का LOSS हो रहा है। तो आपके आने का, मान लो कि आपके पास इनकम कितना है और आप LOSS कितना कर रहे हो, अगर ज्यादा होगा तो फिर आप कई बार सुनो कि बहुत सारे ट्रेडर हैं कि चालीस करोड़ या बीस करोड़ LOSS कर दिए, दो करोड़ चालीस लाख पचास लाख LOSS कर दिए, एकदम मरने के कगार पे आ गए। फिर वहां से उनको समझ में आया कि कैपिटल LOSS करके उन्होंने सीखा ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग, और फिर उन्होंने इन्वेस्ट किया और बहुत अच्छे बन गए। अच्छा, अब एक दूसरा होशियार व्यक्ति होता है जो मिडिल क्लास वाला है, जो एकदम छोटा व्यक्ति है, उसके पास तो पैसा है नहीं, पहली बात तो पैसा ही नहीं है, तो वो क्या करेगा कि समय देगा। और जब समय देगा तो आप चीजों को देखो, समय देने में क्या है कि PSYCHOLOGY एक्टिव नहीं होता, ध्यान रखना, आप आप उतनी एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करते हो। लेकिन अगर कैपिटल वाइप आउट होता है तो आप बहुत पार्टिसिपेटली एकदम एक्टिवेट होते हो, और सबकी बात एक समय आता है कि आप जो ना सुनने वाली जो बात थी, जो रिजेक्शन थी, वो खत्म हो जाती है। आपको यहाँ पे क्या करता है कि ये मार्केट आपको ले आता है धरती पे। ध्यान रखना, ये जो चार्ट है ना, ये जो ऐसा चल रहा है, ये आपको ये ऐसे चलने लगता है और एक लेवल पे ले आता है पहले आपको। और जब आप लेवल पे आ जाओगे मतलब आप जीरो हो गए। अब हर एक आदमी की शुरुआत जीरो से ही होती है, तो आप जीरो हो गए। तो जब जीरो हो गए हो और आपने ये सारा फेज देख लिया है तो समझ में आता है अच्छा मार्केट ऐसा चलता है, ऐसा काम करना है। और फिर जो है सो आप धीरे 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 ग्रो करके फिर ऊपर उठना शुरू होते हो। लेकिन एक व्यक्ति ऐसा है जो जैसे मान लो टाइम देकर मैंने सीख लिया, यहाँ PSYCHOLOGY कम एक्टिव होती है, यहाँ PSYCHOLOGY ज़्यादा एक्टिव होती है, आप बीमार भी पड़ जाते हो, बहुत सारी यहाँ पे चीज़ें आती है कैपिटल जीरो होने में। लेकिन टाइम अगर आपके पास में है और आप सीखना चाहते हो, आप में एक्सेप्टेंस है तो भी सीख सकते हो। कैसे, उसका एक तरीका मैं बता रहा हूँ। हर एक चीज़ कैपिटल पे नहीं डिपेंड है, बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पे हम बात करेंगे। तो मान लो आप सीखना चाहते हो तो आपको मानना पड़ेगा कि आपने शेयर मार्केट सीखा, इन्वेस्टिंग ट्रेडिंग जो भी सीखना है सीखा, मार्केट कैसे चलता है, उसका काम क्या है, वो कैसे काम करता है, ये सारी चीज़ सीखा। सीखने के बाद में पेपर ट्रेडिंग में फिक्स कैपिटल वाले बहुत सारे ऐप आते हैं, जैसे ट्रिंकर हो गया या फ्रंट पेज हो गया, दस लाख रुपए मिलता है आपको। अब आपको अपने जो सेटअप है, जो माइंड सेट है, उसके साथ में आप ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करना शुरू जब करोगे तब आपको बाद में पता चलेगा कि जो गलतियां कर रहे हो धीरे धीरे पेपर ट्रेडिंग से भी रिमूव हो जाती है। तो अब यहाँ पे जो है आपका पेपर ट्रेडिंग से रिमूव हो जाएगी। उसका रीजन क्या है कि पेपर ट्रेडिंग में जो पैसा मिलता है उसको रियल मनी मानना शुरू करो कि हमारे पास यही दस लाख रुपए गया तो मैं गया। तो फिर धीरे धीरे आपकी PSYCHOLOGY एक्टिव हो जाएगी और फिर जो है सो धीरे धीरे आप चीज़ों को सीखना और समझना शुरू कर दोगे। और जब चीज़ों को सीखना और समझना शुरू कर दोगे, पेपर ट्रेडिंग मान लो छः महीना साल भर किए तो टाइम तो दिए पहले सीखने में, फिर पेपर ट्रेडिंग में टाइम दिए, और धीरे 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 जैसे मान लो कि आपको एक चीज़ समझना आप और मैं बता रहा हूँ, मान लो कि मैंने प्राइस साइकिल PSYCHOLOGY पढ़ाई है आपको, मेरे वीडियो लिस्ट में PSYCHOLOGY वाले लिस्ट में आपको प्राइस साइकिल PSYCHOLOGY है, वो जाके देखना आप, वहाँ मैं डिटेल में एक्सप्लेन किया हूँ। तो यहाँ पे मान लो कि प्राइस साइकिल PSYCHOLOGY कैसे काम करती है, प्राइस साइकिल कैसे काम करता है। एक बार हाई लगाने के बाद में जब मान लो कि यहाँ एक रुपये आपका दो रुपये हो जाएगा, जो यहाँ लिया है इधर कहीं लिया है डेढ़ गुना हो गया, तो यहाँ बुक करेगा, तो बुक करेगा तो कहाँ तक आएगा, पचास परसेंट। तो मान लो यहाँ जो छूट गया है, यहाँ बाई करना जिसने नहीं बाई किया, तो इधर बहुत पेशेंस वाला व्यक्ति है, या मोस्टली जिसके पास बड़ा पैसा होता है वो कम रिस्क पे काम करता है, तो बहुत पेशेंस वाला व्यक्ति है तो रुकेगा। कहाँ तक रुकेगा कि ये प्राइस का फिफ्टी परसेंट आने तक, मतलब जो ऊपर ट्रेंड था उसका पचास परसेंट तो आ जाए, पचास परसेंट आ गया है, पचास परसेंट पर वो पैसा लगाएगा और ऐसा रखेगा दस परसेंट का नीचे का, और नीचे आ गया तो ठीक है दस परसेंट कैसल जाएगा, और नहीं तो यहाँ से घूम गया मार्केट तो मोस्टली यहाँ से घूम जाता है। तो अब यहाँ जो लिया है दस रुपये का वो बीस रुपया हो गया, तो फिर यहाँ बुक करेगा, बुक करेगा तो पचास परसेंट और नीचे आ गया, तो जो यहाँ से लेकर के पचास परसेंट मान लो यहाँ सौ परसेंट है, यहाँ पच्चीस परसेंट चला गया, यहाँ पच्चीस परसेंट चला गया, मान लो पच्चीस परसेंट बुक कर लिया, अभी पचहत्तर परसेंट माल उसके पास में है, तो यहाँ पे अब उसको डेढ़ सौ दो सौ परसेंट मिलने लगा। फिर यहाँ पच्चीस पचास परसेंट बुक करेगा, फिर पचास परसेंट पे आएगा, फिर यहाँ से चलेगा। तो जो यहाँ लिया अभी भी बहुत सारा माल बुक नहीं किया, अल्टीमेट जा करके वो एक बार यहाँ पे एक बड़ा बुक करेगा, बड़ा बुक करने के बाद मार्केट यहाँ साइडवेज हो जाएगा। अब यहाँ पे मार्केट एक्युमुलेशन जोन से फिर निकलेगा, एक हाई लगाएगा, अब फिर रिटेस्ट करेगा, अब फिर ये चलना शुरू करेगा। मार्केट ऐसे ही चलता है। अब इसका एग्जाम्पल कैसे मैं बताऊं, तो ये प्राइस साइकिल है। मान लो कि आपने इधर कहीं भी लोगे, इधर कहीं भी लोगे, इधर कहीं पे भी लिए, इसका ट्रेंड का पचास परसेंट हो गया है। अब ये पचास परसेंट कैसे पता चलेगा, जब तक ये पूरा प्राइस नहीं बनता है तब तक पचास परसेंट तो पता चलेगा नहीं। तो उस केस में एक बार रिटेस्ट करने दो, जब ये बन जाएगा उसके बाद ही पचास परसेंट पता चलेगा ना आपको, तो आप यहाँ लोगे, नहीं तो इधर कहीं पे भी फोमो में ले लोगे तो आपको यहाँ निकाल देगा मार्केट। और जब ये साइकिल में फंसते हो ना, देखो LOSS कहाँ होता है, देखो LOSS क्यों होता है, क्योंकि तुमने इस साइकिल में फंस गए हो। तो अब इस साइकिल में तुमने यहाँ LOSS बुक कर लिया, अब यहाँ से चलना शुरू करेगा फिर भी तुम नहीं लेगा, तुम कहाँ लेगा, इसके ऊपर लेगा। अब फिर इस साइकिल में तुम फंस गया, फिर नीचे आया, फिर तुमको निकाल दिया, फिर तुम, तो इस तरह से तुम्हारा साइकिल गड़बड़ तो नहीं चल रहा। तुम इस प्राइस साइकिल PSYCHOLOGY को समझो, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है, मार्केट समझ में आएगा ही नहीं। आप कुछ भी कर लो मार्केट समझ में नहीं आएगा। अब इस चीज़ को मैं समझाता हूँ कैसे। जैसे मान लो कि ये NIFTY का ही चार्ट है, NIFTY का चार्ट में हम आ जाते हैं पंद्रह मिनट पे। तुम्हें अभी तो इधर मार्केट साइडवेज है, इधर कुछ हो नहीं रहा है, इधर मैं आपको नहीं बताऊंगा, मैं इधर बता रहा हूँ। देखो ये देखो मार्केट में ये लो लगा, लो के बाद मार्केट जो है सो रिट्रेस किया है, वो कितना किया है देखो जरा आप। मार्केट ये लो है ना, इस लो से इस हाई को मार्क करोगे तो देखो ये पचास परसेंट है रिट्रेस में। यहाँ पे लोगों ने पैसा डाला है, यहाँ पे लोगों ने पैसा डाला तभी ना लो अपवर्ड शिफ्ट हो रहा है। ये देखो कैसा हो रहा है ना, ये ये देखो ये अपवर्ड शिफ्ट हो रहा है लो, ये लो लगा, फिर ये लो, फिर ये लो। अब यहाँ पे क्या है कि तुम इस साइकिल में फंसना नहीं है, तुम्हें यहाँ पचास परसेंट पे डालना है पैसे, और यहाँ डालने के बाद में एक बार एक नया हाई लगने दो, ये हाई वैल्यू नहीं रखता है, एक बड़ा हाई लगा, फिर मार्केट अब पचास परसेंट पे नहीं आया है, अब पचास परसेंट पे मार्केट नहीं आया और यहाँ टाइम पास करके फिर से एक हाई लगा दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो नेचर है वो काम करता है और नेचर के हिसाब से आपको और हमको चलना चाहिए। तो एक दो तीन चार पाँच, ये फुल वेव हो गया। तो अब यहाँ पे फिर मार्केट टाइम पास करने लगा, और अगर इसके ऊपर निकल गया, यहाँ पे कुछ लोग PROFIT बुक करेंगे। मान लो बड़ा प्लेयर को मन करता है कि यहाँ से मार्केट गिराना है, या उसको लगता है कि यहाँ मार्केट कौन पैसा लगाने जाए, तो पूरा PROFIT धीरे धीरे करके बुक कर लेगा, मार्केट आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो ये अच्छा, इसी चीज को अगर आप वीकली चार्ट में देखोगे ना, हम इसको मिटा दे रहे हैं पूरे को, पूरे को खत्म कर दिए। वीकली चार्ट में देखो मार्केट कैसे काम करता है, मार्केट ऐसे ही चलता है भाई, आपको सीखना है तो सीखो, नहीं सीखना है तो बाहर में जाओ। देखो अब मार्केट यहाँ से चला, ये गया ऊपर, अब फिर यहीं पे पचास परसेंट का रिटेस्ट ले लिया है, फिर एक वेव आ गया, फिर ये आ गया, ये हो गया, ये कंप्लीट हो गया। कंप्लीट होने के बाद में मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे अब टाइम पास करेगा, टाइम पास किया, बड़े प्लेयर ने माल खाली किया, फिर नए लोग ऐड हो गए, नए लोग ऐड हो गए, तो फिर ये हाई गया, फिर लो है, फिर ये हाई है, फिर ये लो है, फिर हो गया। अब मार्केट टाइम पास कर रहा है, इसके ऊपर जाना है तो जाएगा, नहीं तो यहीं से गिर जाएगा, क्योंकि यहाँ पांच वेव के बाद गिरा है। तो इसका थ्योरी मैं बताया हूँ, आप जाकर देखना और समझना। हर हड़बड़ी मत करो मार्केट को समझने के लिए, जहाँ हड़बड़ी करोगे सब काम गड़बड़ हो जाएगा, पैसा लॉस्ट हो जाएगा और आपको कुछ सीख में नहीं आएगा और आप सब कुछ गड़बड़ कर दोगे। हड़बड़ी नहीं करो, आराम से रहो और धीरे धीरे सीखो तो सब चीज़ हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और सीखने में अगर कुछ मिला हो तो आप ज़रूर जो है सो कमेंट करके बता सकते हो कि हाँ जी हमें कुछ सीखने को मिला है, और नहीं सीखने को मिला तो कोई बात नहीं है, ठीक है। धन्यवाद।